नमस्कार विद्यार्थियों, study 29 Academy के एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज हम कक्षा 8 की हिंदी की कार्य पुस्तिका का आकलन 3 हल करेंगे। तो इस आकलन को समझने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें और अपना कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो इस आकलन का पहला प्रश्न है, नीचे लिखे अशुद्ध शब्दों को शुद्ध रूप में लिखिए। यहाँ पर हमें कुछ शब्द दे रखे हैं जो अशुद्ध हैं, उनको हमें शुद्ध करके लिखना है। तो अ में है प्राथमिक, प्राथमिक शब्द लिखने की कोशिश की है तो हम इसको शुद्ध रूप में लिख देंगे प्राथमिक, इस प्रकार ये शुद्ध शब्द हो जाएगा। दूसरा है हिंदी, तो हिंदी को हम शुद्ध रूप से लिख देंगे, इस प्रकार आ जाएगा हिंदी। ब में है फूल, तो ये फूल हो जाएगा, इसमें जो मात्रा है ये बड़ी आ जाएगी। और इसमें आ जाएगा बंदर, तो इसमें बंदर, इस प्रकार हम इसको शुद्ध करके लिख देंगे। दूसरा प्रश्न, नीचे लिखे गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पर हमें एक गद्यांश दे रखा है, उसको पढ़ना है और दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं। घटना घटना अप्रैल 1799 चौथे मैसूर युद्ध के मैदान की है। जनरल हैरिस के नेतृत्व में अंग्रेज फौज ने मैसूर राज्य पर हमला बोल दिया था। अंग्रेजी फौज राजधानी श्रीरंगपट्टम के काफी नजदीक पहुंच गई थी, लेकिन किले तक पहुंचना आसान नहीं था। किले के दक्षिण में सुल्तान कोट गांव के पास एक ऊंचा टीला था। टीपू ने अपने बंदूकधारी सैनिकों की एक टुकड़ी उस टीले पर तैनात कर दी। तो ये हमारा एक गद्यांश है, इसके अनुसार हमें प्रश्नों के उत्तर देना है। पहला अ में प्रश्न है, आसान शब्द का अर्थ है। तो आसान शब्द का अर्थ हो जाएगा सरल, आसान शब्द का अर्थ हो जाएगा सरल। ब नीचे लिखे शब्दों का अर्थ लिखिए। यहाँ पर हमें कुछ शब्द दे रखे हैं, उनके अर्थ लिखने हैं। फौज, फौज का अर्थ होगा सैनिक, सेना या सैनिक, इसको आप सेना भी लिख सकते हो। अगला शब्द है नजदीक, तो नजदीक का अर्थ हो जाएगा पास, एकदम समीप, समीप या पास, तो आप इसको समीप भी लिख सकते हो। स टीपू ने अपने सेना की टुकड़ी कहाँ तैनात कर रखी थी? टीपू ने अपनी सेना की जो टुकड़ी है वो टीले पर, टीले पर तैनात कर रखी थी। तो आप इसको पूरा भी लिख सकते हैं, टीपू ने अपनी सेना की टुकड़ी टीले पर तैनात कर रखी थी। तो इस कहाँ की जगह आ जाएगा टीले पर। द दूर शब्द का विलोम होगा, दूर शब्द का विलोम हो जाएगा नजदीक। तीसरा प्रश्न, तो तीसरा प्रश्न हमें समय बचाने के लिए इसका उत्तर पहले ही लिख लिया है। तीसरा प्रश्न, आपने कोई किला या पुरानी हवेली देखी होगी, किले या हवेली के बारे में 2-3 पंक्तियां लिखी हैं। तो इसके उत्तर में आपने किसी अगर किले की या कोई हवेली के बारे में जानकारी प्राप्त है, आपने कहीं देखा हो तो उसके बारे में 2 या 3 पंक्तियां लिखनी है। तो मैं उदाहरण के तौर पे इसका उत्तर लिख रहा हूँ, तो आप हो सकता है इस प्रश्न के अलावा आपने कोई चीज़ देखी हो तो वो आप लिख सकते हो। मैंने सज्जनगढ़ का किला देखा है, तो मैंने सज्जनगढ़ अभ्यारण्य और सज्जनगढ़ का किला देखा है जो उदयपुर सिटी के पास में स्थित है। यह किला एक पहाड़ी पर बना हुआ है। सज्जनगढ़ का जो दुर्ग है या किला है वो पहाड़ी पर बना हुआ है। इस किले के चारों ओर ढलान व जंगल है, यानी पहाड़ी पर बना हुआ होगा तो स्वाभाविक है कि उस किले के चारों तरफ ढलान होगी और जंगल भी इस किले के चारों तरफ है। तो इस प्रकार आपने जो भी किला या हवेली देखी उसके बारे में दो तीन पंक्तियां लिखनी है। चौथा प्रश्न, उपर्युक्त गद्यांश का एक उचित शीर्षक लिखिए। तो यहाँ पर हम शीर्षक लिख देंगे। इस गद्यांश में मैसूर का जो युद्ध है उसके बारे में जानकारी दी गई, तो यहाँ पर लिख देंगे मैसूर का युद्ध, ये इसका शीर्षक हो जाएगा। पांचवा प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों के बहुवचन बनाइए। दिए गए जो शब्द हैं उनके हमें बहुवचन बनाने हैं। तो क में है टुकड़ी, टुकड़ी का बहुवचन हो जाएगा टुकड़ियाँ, इसका बहुवचन हो जाएगा टुकड़ियाँ। और ख में है किला, तो किला एक हो जाता है और किले बहुवचन किले। छठा प्रश्न, नीचे लिखे युग्म शब्दों का प्रयोग करते हुए वाक्य बनाइए। यहाँ पर हमें कुछ युग्म शब्द दे रखे, उनका हमें वाक्य में प्रयोग करना है। फल फूल, इसका हम वाक्य में प्रयोग करते हैं, लिखेंगे हम तोता केवल फल फूल खाता है। पिछले कार्यपत्रक में इसके बारे में भी वर्णन आया और सीधी ऐसी ऐसी लाइन आई है। दूसरा हरा भरा, इसका वाक्य में प्रयोग करते हैं, आम का पेड़ हरा भरा है। तो ये इस प्रकार हम इन युग्म शब्दों का वाक्य में प्रयोग कर लेंगे। तो इस प्रकार इस वीडियो में हमने आकलन 3 को हल किया। अगले वीडियो में हम अगला कार्यपत्रक हल करेंगे।
वीडियो अगर उपयोगी लगा हो तो इसको Like करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सकें। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।